पर दिवादर श्रिलंका के आज के तूफानी मुकाबले की पूरी हाइलाइट और आखरी ओर का पूरा रोमांच दोस्तों तो पहले अगर भार्टी दिवाजी की बात करें तो पहले बात करते वे रोई शर्मा ने 72 रनों की तूफानी पारी खेली थी पहली गेंद अर्शिदीब सिंग ने बहादरीन तरिख से यौर कर रग दी हमारे रजा पक्सा को जो की बल्ले बात करने आये थे जिसके जलते अब जीत के लिए शरी लंगा को तीन गेंदों पर तीन रनों की दरकारती क्योंकि पहली बाल पर सिंगल दूसरी बाल पर सिंगल और तीसरी बाल पर दो रन आ गये थे पर चुके रिशया पंध दोसो डेरक्टरों मानिक चक्कर में मिस कर बैटे जैसे ही पहला डेरक्टरों मिस वा उतने ही देर में दूसरा रन भी कंप्लीट कर लिया धासुन शाना का ने और बिना गेंद को टच किये दो रन ले लिए शिरलंका ने जिसे जलते एक गेंद र दोसो और आज हम आपको बताएंगे कैसे श्रीलंका ने भार दिडिम को चार विक्टों से आज का एशिया कब 2022 के सूपर 4 का मुकाबला राया तो दिल डाम कर बैटिए दोसो पहरे आपको बताते हैं आखरी ओवर में क्या हुआ और आखरी गेंद के पहली गेंद का रुमाच हम आपको बताने वाले हैं दोसो गल्ती से बल्ला लग गया गेंद को रजा पकसा का वरना यहीं यहीं अल्बडबल आउट जाता है इसे देख इस देख इस देख से बुरी तरगस से मायूस हो गया रोई शर्मा क्योंकि पहली गेंद पर आ सकती थी विकेट जिसके बाद रोई शर्मा ने फीड्लिंग में बदलाव किया और यहीं पर हुई रोई शर्मा से सबसे बड़ी गल्दी उसके आगे की चार गेंदे पूरी तरगस से यॉरकर रखने की कोशच में सिंगल डेबल दे दे गए अर्शिदीप सिंग और आखरी गेंद पर धासुन रजा पकसा और शनका ने मिलकर तूफ़नी तरगस से एक गेंद रह देवी छे रन लगा दिये जिसके चलते है भार्डी डिम को चे विक्टो से करारियार का सामना करना पड़ा दोस्तों आगे हम आपको आखरी ओवर का पूरा रोमाच बताएंगे पूरे आखरी चे केंदों की हाईलाइट बताएंगे तो आगे की वीडियो ज़रूर लिए दोस्तों गराव बिरूई शर्मा को एक अच्छा खिलाड़ी और कप्तान मानता है तो इस वीडियो को दिल से लाइक एक बार ज़रूर पर देजाएं दोस्तों समापत हो चुका है भारत बनाम श्री लंका का एशिया कप का सूपर फोर का इक और दुवानी मुगाबला दोस्तों मुगाबला शुरूरा से ही बात रेन रहा जब भारती टीम ने पहले बले बाज़े करते 173 निस्कोर बोट पर लगा गिये थे इतने टारगेट को 6 विक्टे बागे रह देवे श्री लंका की टीम ने पूरा गल्या सिर्फ और सिर्फ चार विक्टे कवा कर इसके चलते भारती टीम को इस एशिया कप में अब सबसे बड़ा जड़का लग चुका है दोस्तो अब भारत के कौलिफाई करने के लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल रास्ते हो चुके हैं दोस्तो अब सब भारती टीम की ये जितने श्री लंका की लगभग 2002 के बाद से एशिया कप की सबसे बड़ी जीत है क्योंकि इससे पहले एशिया कप के सूपर फोर के मुखाबले में श्री लंका ने भारती टीम को नहीं आ रहाया था दोस्तो ये हो गया बड़ा रिकॉर्ड दोस्तो धासुल शनागा को मैन अब दो मैच का आवर्ड दिया गया दोस्तो अब 99% बाहर हो चुकी है भारती टीम एशिया कप से क्योंकि आने वाले मुकाबले में अफगानिस्तान को शेलंका को हरा ना है फिरत आफगानिस्तान को पाकिस्तान को हराना है जो सबसे जादा मुच्किल बात है लेकिन दोस्तों आप कॉमेंट में बताईए क्या भारती डी मिस साल फाइनल के लिए कॉलिफाई हो पाईगी है नहीं इसका जोब में कॉमेंट में दोस्तों अगर आप भी रोई श्रमा को एक इसे कप्तान मानते हैं तो से वीडियो को दिल से लाइक एक बार ज़रूर करते बहें जाएं दोस्तों शुरू हो चुका है भारत बराम श्रिलंका का एशिया कपके सूपर फोर का एक और तूफानी मुखाबला है दोस्तों टॉस की अगर हम बात करें तो इस मुकाबले में श्रिलंकाय कप्तान ने टॉस दित और गेंद बाजी को चुना जिसके चलते केल राहूल और रोई श्रमा सलामी बले पास बन कर आए दोस्तों लेकिन उसके बाद भी भार्दी टीम को बड़ा जटका लग गया पहतरिन फॉर में चार रहे विराट कोली आते ही इस सिर्ग से मातुशंका की गेंद पर बुरी तरग से बोल्ड हो कर रहे वर भार्दी टीम को लगा बड़ा जटका पर सामने कड़े फील्डर को गलती से कैज जबेडर पड़ी विकेट कवा बैटे बहतर रन बनाए कप्तान रोई शर्वा ने 41 गेंद हो असामना करते वे और ये आउट हुए दोस्त के पास सुर्य कुमारी आदब 24 रन पर आचुके थे इन से भी हो गई बड़ी गल्दी दासुन चाना का की इस गेंद को इस से उपर का शॉट मालने की चक्कर में हवा में खेल बैटे और पीजे विल्डर ने इस से शांदार कैच लपग ली दोस्त के पाद मैदान पर हर्दिक पंदी आए बले बाजी करने के लिए और इनसे बड़ी फिनिश के उम्मीट थी लोरं का साथ दे रहे थे भादर इन बले बाजी रे शबपन तभी हर्दिक पाड़ी टीम का साथ छोड़ बैटे दासो इन शाना का की इस गेन पर सामने का शोड़ तो खेल बैटे हर्दिक पाड़ लेकिन भूल गए वहाँ भी फिल्डर तैनाथ था और फिल्डर ने शांदार कैच लपग ली दोसो हार्दिक पाड़ी बी 17 मना कर तेरा के नोगा सामना करते अपनी बाड़ी विकिट इस मुकाबले में कवा बैटे उनके पाद दीप अगुड़ आए बले बाजी करने के लिए आदे ही ये भी मादुशंका की इस गेन पर क्लीन बोल्ड हो कर रहेगे दोसो दीप अगुड़ा 13 मना कर चार के नोगा सामना करते अउट हुए लें भाड़ी दीव के चटके रुखने का नाम नहीं ले रहे थे सेट बले बाजरी शब पन्द भी बड़ी गल्दी कर ही बैटे इसी ओवर में जिसके चल्दे पार्टी टीम ने 113 तरन लगा दिया है आंट विगेट के लिक्ट साम ऐसे मिदने टार्गेट का पीछा करने उतरी श्री लंका की टीम दोसे जैसे शिरुवाद की शिलंका को जरूरत थी उससे बहतरीन शिरुवाद दिलाई पातुम निसंका और कुसल मैंदिस ने दोनों ने मिलकर बहतरीन बले पाउसी की दोसों देखते ही देखते हैं इस मुकाबल में सट्टान रन पर पहली विगड़ गिरी शिल लंका की बाउन रन बना कर साइं 30 गेंदों का सामना करते पातुम ने संक आउट हुए तीसे नमबर पर आये थे असा लंका, इनसे बड़ी उम्मीद थी, लेकिन युज उंदर चैहल ने इन्हें भी पसा दिया दोसो चैहल की इस गेंद पर भावा में बड़ा शौट तो खेल बेड़े असा लंका, लेकिन गेंद जा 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 कर गिरी हमारे सूरी अकुमार यादफ के हाथों में, जिसके जल्दित मुगाबले में असा लंका भी मातर शूनियर मना कर तीन के दोखा सामना करते पनी बड़ चिल्ला पगली, एक रन बना कर सांद के दोखा सामना करते वे, चौदे नंबर की बल्ले पास गुना तीला का आउट वे, दोस उस मुकाबले में तीन बड़े विगेट निकाली इस उंदर चेहल ने और एक विगेट निकाली अश्विन ने, लेकिन उसके बाद आया मजा, दोसो चेहल की इस गेन पर सैट बल्ले पास पासुन निसंगा पन नहीं पाए, और हो गए LBW आउट, और भार दिरिम को बड़ी सफलता मिली, सैट बल्ले पास पासुन निसंगा पावन रन बना कर आउट होकर रह गये, दोसो अब सभी को बता दे, उसके बाद आये रजा पकसा बल्ले पासी करने के लिए, चेहल तो तीन फिकेट निकाल चुके थे, उसके बाद कप्तान आये बल्ले पासी करने के लिए शाना का, लेकिन इन दोनों की साइधारी को तोलना भार दिरिम के लिए नामुम्किन हो गया अंती मोवरों तक, जहां दोनों ही बल्ले पास यह एक गिंद रहते हुए श्रिलंका ने भाषर दीण को 내 Akardy आौर आग लिए और में जी आओ पने आप में काफी बड़ी बात है एक गंद रहते हुए श्रिलंका ने मुकाबला जीत लिया दोस्तो भार्टी टीम पहुँच चुकी है दुबाई के एक रिकेडी स्टेडियम में लेकिन दोस्तो आपको क्या लगता है रिशाप पंद और हार्दिक पाणिया में से कौन खुखार बल्ले बास है इसका जॉपा में कॉमेंट में बताईएगा दोस्तो जल्दी शुरूने वाला है भारत और श्रील लंका का एशिया कप 2022 का सूपर 4 का मकाबला जिसके लिए मैदान पर कप्तान रोई श्रमा पधार चुके हैं उनके साथ पिछले मकाबले के स्टार बल्ले बास हमारे रन मेशिन विराड कोली भी आ चुके है दोस्तो जल्दी शुरूं के साथ साथ भारत टी में विकेड़ की परजिन वे पिछले मुझाबले में वाला है रिश्या 죄송 बनके साथ बास हमार पर दोसो हर्दिक बन्य के साथ और स्टार बिले बाउजिस का नाम है के यल राउल यह भी नजर आए सबी घिलाडी पहुंच चुके हैं मैं आदान पर आज सुबा आज बजे से नेट्स का प्रैक्टिस सेशन शुरू हो चुका है पहले तो दोनों ही टीमों को दो इस समय बा पर जरूर बताते हुए जाएं कोई चुनेंगे थैसाफ से दोनों फी टीम में फिलहाल बडाबरी पर है अब देखना ये होगा कि क्या पाकिसान अपनी हार का बदला लेती है या विर हमारी भार्टी टीम पलट वार करकर भार्टीम को दूसरी शर्म आघारा राती है दोनों ही टीमों के बीच में काफी तगड़ा मुकाबला होने वाला है तो जुड़िये रहे हमारे साथ भारत और पाकिस्तान के मुकाबले के सबी अपडेट्स और चटपटी खबरे जानने के लिए लेकिन दोसो आप रोई शर्माई काफ्तानी को दसमसी किने नमबर देंगे इसका चौप में कॉमेडी में एक बार जरूर बताते वे जाएं क्योंकि जड़े जा बाहर हो चुके हैं इंजिरी से और आवेश खान की भी इंजिरी बताई जा रही है दोसो अब बात आती है भार दी डीम की प्लेंग 11 की दोसो भार दी डीम की प्लेंग 11 की सबसे पहले आपको बात बता देते हैं दोस्तो भार्दी टीम की प्लेंग 11 में होंगे रोईश शर्मा, केल राहूल, विराट कुली, सूर्य गुमारियादव, हार्दिक पांडियार, रिश्या, पंथ, दिनेश कार्दिक, अक्सर पडिल, भुवनेश और कुमार यूजव इंदर जहल, अर्शदीप सिंग दोस्तो एक खिलाडी की अगर कमी आएगी, तो वो रवी चंदरन अश्विन की होगी, दोस्तो यह होगी भार्दी टीम की प्लेंग 11 पाकिस्तान की खिलाफ, दोस्तो भार्दी टीम काफी ज्यादा मजबूत नजर आ रही है, क्योंकि इस एशिया गप में भार्दी टीम ने बार जरूर बताते वे जाएं, दोस्तो गराब बिरूर शर्मा को एक बहतरन की लाड़ी मांदा हैं तो वीडियो को दिल से लाइक एक बार जरूर करते जाएं, दोस्तो जल्दी शुरू होने बदा है, एशिया कप 2022 का एक और दूफानी मुखाबला जहां एक और बरामने स पर फोर के स्टेज पर आ चुकी हैं और आ चुका है मामला वापिस से एक दोनों की इज़त पर दोस्तो रोई शर्मा अपने राहूल ड्रविट कोच के साथ मैदान पर उतर चुके हैं तो वी पिछले मुखाबले के स्टार बहले पाउस हार दिक पाने